राज्यागाँ लिडे के डुगरगर से लगभक 20 किलोमेटर दूर ग्राम पर चैत मोहारा निवासी महंद्र भार्ती का ट्रेक्टर पलट गया जिससे युवक की मौत हो गई युवक की मौत के बाद इंगे परिवार का भरन पोशन करने वाला कोई नहीं है पिता लखवा ग्रस्ट होने से बिस्तर पर ही रहता है ऐसी परिस्थितियों में घटना के बाद भी प्रितक की परिजनों को ट्रेक्टर माली की ओर से किस दरह की आर्थिक मदद नहीं दी गई परिजनों का कहना है कि अब इंगे परिवार का भरन पोशन कैसे होगा और कौन करेगा अब लोग ने मना किया था मना करें तो फर कैसे अतना गाम टेक्टर है मुरेज बेटा दिख्थे का इसे टापके बोले हैं कुछ नहीं बोली सुमाना यह तरफ फे तरफ गुमिस अवगों करके आस दो लाले इसका पीछे तरफ घिसा में सामने बोलें भान भी लगाय थे अोनों में बुलाके पिर एक लड़क भे बेज है गांव की कौबाल लड़कह है तो पंसाभ औरी ते रही से और भात तीन लीटर तेल लायर है तेल आपके दमरें घिक्टर बहु करने नेकित रही से तब पुलिस वाले भी फोटो लेते रहें लेकिन अम लोग दोनों मा मानान लटेकाल और लेकिन दोनों पकड़के वह से घटादी किसी दो पुलिस वाले कम और बेटा निकाल देगा माटी ले से खीचा मोर बेटा कि इतना दाप गिरिस अलिकाल लेते तो बच जाता है मटी में पुलिस वालन क्या है ओमना वीडियो बना वी सपन मोबाइल में फोटो खीचा रही है तेकर बाद मुर्दमान मुर्भाई माना इसे तीर मुर्माई के तेंदू भाठा तब ओमना इसना तब डौर से वहां डौर फासरी समें डौर और चक्का से सब्सक्राइब जब पूरे गाहां में पता चल गया गाहां भीड़ो फूलिस वाले जब भेजे घर में तब पता अच्छे बजे आके पर तेक्टर किसका फसा था हो संजु अर्मा का इस जा कहां रहता है वो यही मुहारक निवासिया और यही लोग पहले भी एक बार भाई को उसी नाले म नहीं था जो जो उनको बुलाते हो सब के काम में जाता था मना नहीं करता था वो तो लेट मारे हैं से करके संजु नहीं थे ठांसिंग और को तवाल लड़का था और मने सोधी था उस समय कार्थिक मदद तो जो भी है कार्थिक मदद तो चाहिए पापा पैरलाइस है अब घर का इकलौता बेटा था घर वही चलाता था नाले में फसत था जाके देखे तो नाला था खेत नहीं था नाला था वीचे शंजु गेरिसमता शंजु के नाला फ़सरी टेक्टा लगी चल गे नाला भर्मा